आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपना group d का physical test का अनुभव आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं और आज आपको एक motivation भी मिलेगा किस तरह से मेरा physical test निकला। आर्मी की physical test में बार बार फेल होने वाला छात्र किस तरह से group d का physical test निकाला, ये सब एक्सपीरियंस मैं आपके साथ रखने वाला हूं। तो बात जब आ गई है आर्मी की, तीन बार मैं आर्मी का physical test अटेम्प्ट किया हूं। तीन बार में पहली बार मुझे hight की वजह से निकाल दिया गया और दो बार मेरा physical test पास नहीं हो पाया। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, physical test के लिए एडमिट कार्ड आने वाला था, तो उस समय मैं तैयारी शुरू किया। 10 से 15 दिन हमको समय मिला था और मैं गांव के ही एक फील्ड पर मैं उस पर चक्कर लगाया करता था। एक किलोमीटर का चक्कर मारने में चार मिनट पंद्रह सेकेंड से ज़्यादा हो रहा था। तो मुझे यह अनुभव हो रहा था शायद मैं group d का physical test पास नहीं कर पाऊंगा। अपने फील्ड पर मेरा टाइमिंग कम रहेगा तभी तो जाके मैं वहां पर अच्छा परफॉर्मेंस कर पाऊंगा। तो चार मिनट पंद्रह सेकेंड से पहले कभी भी मैं अपने फील्ड पर एक किलोमीटर का चक्कर नहीं लगा पाया। उसके बाद जब मैं Secunderabad गया तो Secunderabad में Moula - Ali में मेरा physical test था, मेरा physical test था। तो शाम को मैं पहुंच गया था वहां पर। तो सुबह मेरा रनिंग था और रात भर हम लोग रोड के किनारे ही हम लोग गुजारे। तो सुबह जब हम एंट्री किए हम लोग, तो जब हम अंदर गए तो अंदर लाइन में सबको लगा रहा था। तो उस समय एक चीज़ मैंने बहुत अच्छा एक्सपीरियंस किया, वो क्या था कि जब मैं आर्मी की दौड़ में गया था तो आर्मी की दौड़ में मुझे आ, कुछ गालियाँ भी सुननी पड़ती, मुझे नहीं सभी को गालियाँ सुननी पड़ती है। आप लोग भी आप बताइएगा कि आप लोगों ने गाली सुना है कि नहीं और डंडा से मार खाया है कि नहीं। लेकिन मैं तो आर्मी की दौड़ में डंडा से मार नहीं खाया हूँ, बट वहाँ पर काफ़ी वहाँ पर गाली दिया जाता है और लड़कों को काबू करने के हैं वो लोग डंडा भी चलाते हैं। ज़्यादा लड़के रहते हैं इस वजह करते ऐसा करते हैं। एक आदमी मुझे बोला, बेटा इस लाइन में तुम सीधी लग जाओ। यह वर्ड जब मैं सुना, बेटा बोला कि बेटा तुम लोग इधर लग जाओ, तो मुझे इतना ना अच्छा लगा, इतना ना अच्छा लगा मुझे। मैं सोचता था आर्मी की दौड़ में किस प्रकार से हमारे साथ व्यवहार किया जाता है, पर यहाँ देखिए कितना अच्छा यहाँ पर सभी अच्छी तरह से बात भी कर रहे हैं। मुझे यह काफ़ी अच्छा लगा और मैं उस एक्सपीरियंस को मैं कभी भूल नहीं पाऊँगा। जुलाई 2015 में मेरा physical test हुआ था और उस समय सिर्फ दौड़ होता था, एक किलोमीटर का रनिंग निकालना था। 25-25 लड़कों को दौड़ाया जाता था, एक से 25 तक का ऐसे सभी को एक नंबर दिया जाता था। तो वह नंबर मुझे भी दिया गया, ग्यारह नंबर दिया गया। लोग सभी लोग लाइन में लगे था जब तक किसी का दौड़ निकल नहीं जाता है, कोई पास नहीं कर जाता है, तब तक किसी को यह आइडिया नहीं रहता है। कॉन्फिडेंस तो किसी को नहीं रहता है, जान लीजिए। हम लोग सोचते हैं कि हमारे जो बगल वाला है वो हमसे बलवान है, वो भी सोचता है कि हमारे बगल वाला बलवान है। इसी तरह से सभी लड़कों में यह बातें घूमती रहती है, पर सभी लोगों का एक ही जैसा दशा रहता है, सभी लोग डरे रहते हैं। जब वहाँ पर दौड़ाया गया,
Secunderabad का आरपीएसएफ ग्राउंड 300 मीटर का एक चक्कर था, तो तीन चक्कर लगाना था। तीन चक्कर लगाने के बाद 100 मीटर का दौड़ और लगाना था, उसके बाद एक किलोमीटर पूरा हो जाता।
जब दौड़ शुरू हुआ, काफ़ी भागने लगा आगे आगे। मैं सोचा कि मेरे आगे लड़के भाग जाएंगे तो मैं पीछे रह जाऊंगा। सभी लोग यही सोचते हैं कि हम आगे ही भागे ताकि हम physical test पास कर सके। तो वैसे ही हम आगे आगे भाग रहे थे। जब मैं आगे भागा, मैं 25 लड़कों में सबसे आगे था। मैं अपने गांव के ग्राउंड पर एक किलोमीटर का रनिंग चार मिनट पंद्रह सेकेंड से पहले कभी नहीं कर पाया था और उस ग्राउंड पर पहुंचकर मैं उस पच, उन पच्चीसों लड़कों में आगे था। यह मुझे काफ़ी अच्छा लगा और मैं बार-बार पीछे मुड़ के देख भी रहा था। जब मेरा तीन चक्कर पूरा हो गया, उसके बाद 100 मीटर और आगे जाना था, तो उस 100 मीटर में हम दो बार पीछे मुड़ के देखें कि मेरे पीछे और कौन आ रहा है। मैं उसमें सबसे आगे था।
जब हम लोग का दौड़ कंप्लीट हो गया, कंप्लीट होने के बाद जो एडमिट कार्ड का नीचे वाला भाग रहता है उस पे पास लिख करके मोहर लगा दिया गया। हम लोग कहा गया कि आप लोग अब चले जाइए।
पर मुझे यह नहीं मालूम चला कि कितने मिनट में मेरा चक्कर पूरा हुआ, क्योंकि उस समय इस तरह का ऑनलाइन सिस्टम नहीं था। देखिए, मैं अपने गांव के ग्राउंड पे पूरा एक किलोमीटर लगाने में चार मिनट पंद्रह सेकेंड के पहले कभी नहीं लगा पाया और वहाँ पे सबसे आगे था। मेरा यह एक्सपीरियंस भी आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेगा। जो भी छात्र पीटी की तैयारी कर रहे हैं, पीटी में भाग ले रहे हैं, उन सभी छात्रों को यह बहुत मोटिवेट करेगा। उस समय सिर्फ एक किलोमीटर का रनिंग ही करना था। जब बाहर निकल रहे थे तो बीच में कुछ कुछ लोग पूछ रहे थे क्या हुआ, physical test निकल गया कि नहीं निकल गया। तो हम लोग ऐसे ही बोल रहे थे कि हाँ, physical test हम लोग का निकल गया, अब हम लोग जा रहे हैं। आप लोग को मेरा यह अनुभव ज़रूर आप लोगों को मोटिवेट करेगा कि आर्मी में मैं दौड़ को नहीं निकाल पाया था और यहाँ पे group d में मैं सबसे आगे था। उसके बाद मेरे मन में एक और बात चल रही थी कि अगर मेरा group d का physical test नहीं निकल पाता है तो समझिए कि गांव में बहुत से लोग ऐसे कहेंगे कि group d का physical test नहीं निकाल पा रहा है तो क्या निकालेगा।
ये भी मन में बात चल रहा था कि कैसे हूँ हमको group d का physical test निकालना ही निकालना है। अगर नहीं निकाल पाता हूँ तो बहुत से लोग हंसेंगे कि यार group d का physical test नहीं निकाल पाया, जबकि उसका सिर्फ एक किलोमीटर का होता है और आर्मी में 1600 मीटर का होता है। आप सभी से यही बातें मैं कहना चाहूँगा कि जो लोग भी पीटी का तैयारी कर रहे हैं, जैसे तैयारी कर रहे हैं, आप लोग तैयारी कीजिए। आप लोग बिल्कुल पॉजिटिव थिंकिंग के साथ ग्राउंड पर पहुंचिए और पॉजिटिव थिंकिंग के साथ अपना रनिंग कीजिए, आपका physical test निकलेगा। आप अपने आप पर भरोसा रखिए, मेहनत कीजिए, मेहनत का परिणाम जरूर मिलेगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं विदा लेना चाहता हूँ। अब मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।